है थाज का हमारा सवाल है दे वैल्यू आफ इकलिवियूम कॉंस्टेंट और इस तो यहां पर जैए तो इस रियक्शन को तो से जस्ट यहां पर देखना इस रियक्शन की बात करें तो इस रियक्शन में क्या क्या गया है सबसे पहले इस reaction को reverse कर दिया गया है यह राइट में चला गया और दूसरी बात इस reaction को हमने टू से multiply भी कर दिया है तो जब हम ऐसा करेंगे तो के equilibrium पर क्या effect पड़ेगा हमें यही चीज़ बताना है तो देखना जो हमें reaction चाहिए सबसे पहले इस reaction को मैंने reverse किया एक काम करता हूँ मैं सबसे पहले reaction को लिख लेता हूँ half h2 gas plus half i2 gas इस reaction को जब पहले में reverse कर हुआ जब reverse करूँगा तो half h2 इधर आ गया plus half o2 इधर आ गया और यह आपका h i right side में चला जाएगा यदि हम reaction को reverse करते तो k equilibrium आपका 1 by k हो जाता है और यहां k equilibrium का value 8 है तो यहां 1 by 8 हो जाएगा further हमें h2 का भी one mole चाहिए i2 का भी one mole चाहिए मतलब हमें इसे में 2 से multiply करना पड़ेगा जब इस reaction में 2 से multiply करेंगे तो आपको मिल जाएगा h2 plus i2 gives 2 hi और जब reaction में 2 से multiply करते हैं तो ऐसे में equilibrium constant जो k होता है उसमें यह चीज़ पावर में चला जाता है यहाँ से multiply किये होते तो पावर में हाफ चला जाता यहाँ पर हमने 2 से multiply किया है इस reaction को इसलिए k equilibrium का जो value है उसमें यह पावर में 2 चला जाएगा तो इस तरह से यहाँ पर हम value देख सकते हैं यह 1 by 64 हो जाएगा तो यहाँ से आप easily देख सकते हो और answer आप clearly बता सकते हो कि option जो है वो option भी correct answer होगा इस question का तो simple सा question था hope you understand this question thank you for watching video